This is R K Shukla, ex faculty of Allen as well as Aakash Institute Kota. बच्चों, आज biology के एक, एक ऐसे टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं जिस पर क्वेश्चन आते ही हैं और जिसको याद करने में बच्चों को दिक्कत आती ही है। तो यहाँ आज मैं याद कराने के लिए बैठा हूं, इस टॉपिक को याद कराने के लिए बैठा हूं। और मेरा दावा है ये एक आठ दस मिनट का वीडियो खत्म होते होते ये टॉपिक लगभग आपको याद हो चुका होगा। So this is R K Shukla, ex-faculty of Allen as well as Aakash Kota, and nowadays at neet vinayak YouTube channel as well as Prakhar Institute for NEET offline as well as online. चलिए बात करते हैं इस, इस स्पेसिफिक टॉपिक के बारे में हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। चलिए बात करते हैं इस टॉपिक के बारे में। सो, आज हम बात करने वाले हैं origin as well as evolution of human being, इस टॉपिक में जिसको मेनली जिस पर क्वेश्चन आता ही है और जिसको याद करने में आपको दिक्कत आती है, इस टॉपिक के बारे में हम बात कर रहे हैं। ये ट्वेल्थ एनसीईआरटी के पेज नंबर 140, 141 पर है। ट्वेल्थ एनसीईआरटी का पेज नंबर 140, 141। अब सबसे पहले एक फॉर्मूला हमने यहां पर लिया है, evolution of human being, ठीक है। और ये फॉर्मूला याद रखिए, द्र-, ये फॉर्मूला आपको याद रखना है, डॉक्टर रहीस, डॉक्टर रहीस, रहीस एक मेरे मित्र हुआ करते थे जो बहुत अच्छी फैकल्टी थे, तो ये फॉर्मूला उनको डेडिकेटेड है, डॉक्टर रहीस, ठीक है। तो याद रखना, यहां पर हमने evolution of human being का सीक्वेंस लिया है, जिसको याद करने में बच्चों को दिक्कत आती है। तो डी फॉर Dryopithecus, ये कहानी हम जहां से चालू करते हैं evolution of human being की, सबसे पहले हम क्या लेते हैं, Dryopithecus, जो सबसे पहला रेस हम लेते हैं एप के बाद। उसके बाद R for Ramapithecus, A for Australopithecus, H for Homo habilis, E for, E for erectus, यहां पर H for habilis and E for erectus, homo सभी के साथ है, and S for homo sapien. मतलब Dryopithecus, आ, देखो जब हम evolution of human की बात करते हैं तो सबसे पहले हम बात करते हैं किससे, मंकी से चालू करते हैं, फिर एप से बात करते हैं। एप से जिसका डेवलपमेंट हुआ वो क्या था, Dryopithecus. फिर Dryopithecus से जिसका evolution हुआ वो क्या था, Ramapithecus. Human के evolution का ये सीक्वेंस है जिस पर सीधे सीधे क्वेश्चन आते हैं। Dryopithecus से किसका evolution हुआ, Ramapithecus. Ramapithecus से Australopithecus, Australopithecus से होमो हैबिलस, और होमो हैबिलस से Homo erectus, and S for Homo sapien. इस बात को अच्छी तरह से याद रखना।
ठीक है, फिर एक फॉर्मूला हम यहाँ पर और इस्तेमाल कर रहे हैं, जेपी है न्यू सीएम। जेपी मेरा बहुत प्यारा स्टूडेंट है, जयप्रकाश आर्या बहुत प्यारा स्टूडेंट और सक्सेसफुल स्टूडेंट है, जो अभी जबलपुर में पुलिस में एक बड़े पद पर है। मेरा बहुत चहेता और बहुत ही प्यारा स्टूडेंट है, तो ये फॉर्मूला उसको समर्पित है। जेपी है न्यू सीएम। यहाँ पर याद रखना जेपी है ये होमो इरेक्टस के लिए है और न्यू सीएम किसके लिए है? ये होमो सैपियन के लिए। इस बात को याद रखना, all of us are homo sapien. ठीक है, तो J for Java man, P for Peking man and H for Heidelberg man. अच्छी तरह से याद रखना, J for Java man, P for Peking and H for Heidelberg. ये जो हमने सारे नाम दिए हैं उनके ओरिजिन के बेस पर दिए हैं। N for Neanderthal, C for Cro-Magnon and M for modern man. ये तीनों वैरायटी होमोसेपियन की है। इस बात को अच्छी तरह से याद रखना। ये निएंडरथल ने किसको जन्म दिया? क्रोमैग्नॉन। और क्रोमैग्नॉन ने हमें, मतलब modern man, we are homo sapien sapien, we are not only homo sapien, basically we are homo sapien sapien. तो निएंडरथल ने किसको जन्म दिया? क्रोमैग्नॉन को। और क्रोमैग्नॉन ने किसको जन्म दिया? मॉडर्न मैन को। मतलब अगर कोई आपसे पूछता है कि हमारा नियरेस्ट रिलेटिव कौन है, तो याद रखना वो है क्रोमैग्नॉन। और सेकंड नियरेस्ट क्या है? ये है निएंडरथल। तो याद रखना होमो इरेक्टस की तीन वैरायटी है और होमो सैपियन की भी तीन वैरायटी है, कुल मिलाकर छह वैरायटी यहाँ पर हो जाती है। ठीक है, अब इनके कुछ कुछ कैरेक्टर हमें यहाँ पर देखना है। कौन सा हमने कैरेक्टर लिया है? ये सारे एनसीईआरटी के कैरेक्टर याद रखना। जैसे पहले हमने लिया एंसेस्ट्स, एंसेस्टर, एंसेस्टर के बाद फिर हमने लिया है ड्यूरेशन, फिर उसके बाद हमने लिया है एरिया, एरिया के बाद हमने लिया है क्रेनियल कैपेसिटी, और क्रेनियल कैपेसिटी के बाद हमने दूसरा कैरेक्टर लिया है। अगर हम Dryopithecus की बात करते हैं तो याद रखना 15 टू 3 4 mya, mya means million year ago, मतलब 15 से लेकर 3-4 मिलियन ईयर एगो इनका टाइम है। इतना ही टाइम Ramapithecus का है। अगर Australopithecus की बात करेंगे तो 2 मिलियन ईयर एगो, अगर होमो हैबिलिस की बात करेंगे 2 मिलियन ईयर एगो, अगर होमो इरेक्टस की बात करेंगे 1.5 मिलियन ईयर एगो, और होमो सैपियन का बात करेंगे 1 लाख टू 40,000 ईयर एगो। अगर एरिया की बात करते हैं तो देखो आ, इसका Dryopithecus कहाँ है? Tanzania, Ethiopia, East Africa, मतलब ये अफ्रीका में। Ramapithecus का भी सेम एरिया है। Australopithecus का Australopithecus East African grassland. Homo habilis भी कहाँ है? Africa. Homo erectus Java, Java मतलब एशिया में हम आ जाते हैं, समझ गए ना, ये एशिया में हम आ जाते हैं। और उसके बाद homo sapien Central Asia as well as Africa. अगर क्रेनियल कैपेसिटी की बात करते हैं तो ये Dryopithecus का कितना है? 450 टू 600 सीसी। Ramapithecus का थोड़ा सा बड़ा, Ramapithecus और Australopithecus का 500 टू 600 सीसी। होमो हैबिलस का कितना हुआ? 650 टू 800 सीसी। और होमो इरेक्टस का 900 सीसी और होमो सैपियन का 1400 सीसी। अब ये एक बात यहाँ पे याद रखना कि जितना बड़ा क्रेनियल कैपेसिटी का मतलब क्या होता है, मतलब ब्रेन का जो कवर है क्रेनियम, उसकी कैपेसिटी, अगर इसका कैपेसिटी ज्यादा है तो ब्रेन का साइज भी ज्यादा होगा। और ऐसा माना जाता है कि ब्रेन का साइज ज्यादा होगा तो ब्रेन का फंक्शनिंग भी बेहतर होगा। हालांकि हमेशा ऐसा सही नहीं है। क्रो-मैग्नॉन का ब्रेन होमो सैपियन सैपियन से ज्यादा बड़ा है, लेकिन उसकी फंक्शनिंग उतनी बेहतर नहीं थी। ठीक है, अगर अदर कैरेक्टर की बात करें तो ये Dryopithecus not taller than 4 feet, 4 feet से ज्यादा नहीं था। Ramapithecus भी लगभग इतना ही था। और Australopithecus जो है मीट नहीं खाता था, होमो हैबिलस भी नहीं खाता था, और होमो इरेक्टस मीट का सेवन करता था। अब एक छोटा सा कंपैरिजन है, अब थोड़ा सा बात यहाँ पे कर लें हम किसके बारे में। Dryopithecus एंड Ramapithecus की खास बात क्या है? They were hairy and walked like gorilla and chimpanzee. Gorilla और चिंपांजी के चलने में और मंकी के चलने में क्या अंतर है? गोरिल्ला और चिंपांजी के चलते चलते समय ये थोड़, ये अपने हाथों का इस्तेमाल आमतौर पर नहीं करते थे, लेकिन ये पूरी तरह से खड़े हुए भी नहीं थे। Ramapithecus was more man while Dryopithecus was more ape like. अगर Australopithecus की बात करें, evidence show they hunted with stone weapons but essentially ate fruit. ये आवश्यक रूप से फ्रूट खाते थे, ठीक है। और ये स्टोन के पत्थरों का मतलब स्टोन के वेपन्स, हथियारों का इस्तेमाल करते थे। और Homo habilis, some of the bones among, among some of the bones among the bones discovered by different. इसमें कुछ बोन है जो अलग हैं। This creature was called the first human like being, the hominid. Human के जैसा ये पहला माना जाता है। Got it my point? फिर थोड़ा सा बात करें होमो सैपियन के बारे में, तो याद रखना निएंडरथल के बारे में, lived in Near East and Central Asia between 1 lakh. वही सब इसके बारे में खास बात क्या है, ये छिपने के लिए, अ, गुफाओं का इस्तेमाल करते थे और अपने, अ, डेड बॉडी को जलाया करते थे। अगर क्रो-मैग्नॉन की बात करें तो इसका क्रेनियल कैपेसिटी लगभग 600 सीसी था and we are homo sapien.
ठीक है बच्चों, तो याद रखना है, इतनी बातें अगर हम याद रखते हैं, बातें और भी कई सारी हैं जो, जो मेरा मन करता है आपको बताने का, बट केवल इतनी बातें याद रखने से हमारा काम हो जाता है और जो भी क्वेश्चन है वो आपको मिल जाता है। तो ऐसे ही छोटे-छोटे वीडियो के साथ हम मिलते रहेंगे। Okay, all the best.